आज का अपना टॉपिक है Barley, जिसे हिंदी में जो कहते हैं। अपन गेहूँ पढ़ लिए, गेहूँ को डिटेल से पढ़ लिए, क्योंकि आपके पुराने पेपर में जितने भी गेहूँ से क्वेश्चन आए हैं उन क्वेश्चनों की सब की बात अपन पिछले वीडियो में कर चुके हैं। अपन ने मक्का पढ़ लिया, मेज पढ़ लिया और कपास भी अपन ने पूरी पढ़ ली। आज अपन पढ़ेंगे Barley, जिसे हिंदी में कहते हैं जो। इसके बोटनिकल नेम की बात करें तो इसका बोटनिकल नेम है होडियम वल्गियर। क्रोमोसोम नंबर मतलब गुणसूत्र की बात करें तो इसमें टू एन बराबर फोर्टीन गुणसूत्र होते हैं, मतलब टू एन बराबर चौदह इसमें गुणसूत्र होते हैं। बाजरे में भी टू एन बराबर चौदह ही गुणसूत्र होते हैं। इसकी फैमिली की बात करें तो इसकी फैमिली है पोएसी, जिसे ग्रेमिनी नाम से भी जाना जाता है। ग्रेमिनी का नया नाम ही पोएसी है। अपन बात करते हैं अब इसके ओरिजिन की, मतलब उत्पत्ति स्थान की। तो इसका उत्पत्ति स्थान है दक्षिणी पश्चिमी एशिया, मतलब इथोपिया। कई कई किताबों में इसका इथोपिया भी मिलता है और दक्षिण पश्चिमी एशिया भी मिलता है। ये दोनों ही ओरिजिन इसके सही है, बट आपके ऑप्शन में या तो दक्षिण पश्चिमी एशिया देगा या फिर इथोपिया देगा, दोनों ऑप्शन एक साथ नहीं देगा। तो जो Barley का उत्पत्ति स्थान है दक्षिणी पश्चिमी एशिया और इथोपिया। इनफ्लोरोसेंस मतलब पुष्पक्रम की बात करें तो Barley का पुष्पक्रम है स्पाइक या हेड। अब गेहूं का जो पुष्पक्रम है, गेहूं का पुष्पक्रम भी स्पाइक व हेड है। और जो में एक पेय पदार्थ पाया जाता है उस पेय पदार्थ का नाम है लुगरी। अब बात करते हैं जो के फ्रूट टाइप की, मतलब फल प्रकार की। तो फल प्रकार होता है केरियोप्सिस, जो का फल प्रकार होता है केरियोप्सिस। नेक्स्ट अपन बात करें तो ये जो है ये लवणता और क्षारीयता सहनशील फसल है। एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि लवणता व क्षारीयता सहनशील फसल कौन सी है। ऑप्शन आएंगे गेहूं, जौ, सरसों, बाजरा। तो राइट आंसर होगा जो लवणता और क्षारीयता सहनशील फसल है। नेक्स्ट है दाना और भूसा का अनुपात होता है एक या एक पॉइंट पच्चीस, एक से एक पॉइंट पच्चीस दाना और भूसा का अनुपात होता है जौ का। और गेहूं का भी यही होता है, एक से एक पॉइंट पाँच, एक पॉइंट पच्चीस इसके दाने और भूसा का अनुपात होता है। प्रोटीन की बात करें तो इसमें एल्बुमिनोइड प्रोटीन पाई जाती है ग्यारह पॉइंट पाँच परसेंट। गेहूँ में प्रोटीन ग्लूटिन पाई जाती है वो दस से ग्यारह परसेंट पाई जाती है। इसमें कार्बोहाइड्रेट की बात करें तो चौहत्तर परसेंट जो में कार्बोहाइड्रेट पाया जा पाया जाता है। कार्बोहाइड्रेट से दारू बनाई जाती है, मतलब बियर वगैरह ये शराब बनाने के लिए यूज किया जाता है। अब ये Barley की छः स्पेसीज, तीन स्पेसीज है। होडियम वल्गियर जो सिक्स रो वाली होती है, छः लाइन वाली होती है, और होडियम इरेगुलर ये टू रो वाली होती है, और होडियम डिस्टिकम ये भी टू रो वाली होती है। अब जो होडियम वल्गियर है ये सिक्स रो वाली, ये सिक्स रो वाली कैसे होती है? जैसे कि होडियम वल्गियर का प्लांट है, दो इधर से निकलेगी और दो इधर से और दो इधर से, टोटल हो गई छः। तो ये सिक्स रो वाला है, ये इसका प्लांट है, तो ये सिक्स रो वाला है होडियम वल्गियर। बात करते हैं होडियम इरेगुलर की।
जो ये इरेगुलर है, इसकी एक इधर से निकलती है और एक इधर से निकलती है, तो ये टू रो वाला होता है। ये इसका प्लांट होता है तो टू और टू रो वाला होता है। होडियम डिस्टिकम भी टू रो वाला होता है। अब अपन बात करते हैं कि सोविंग टाइम मतलब जो कि बुआई का समय क्या है, तो इसकी अक्टूबर नवंबर में इसकी बुआई की जाती है। इसका रो टू रो की दूरी देखें तो 22.5 सेंटीमीटर रो टू रो दूरी है। प्लांट टू प्लांट की दूरी देखें तो 10 सेंटीमीटर प्लांट टू प्लांट दूरी है। इसमें रो की दूरी पूछते हैं तो 22.5 सेंटीमीटर इसकी रो की दूरी है। ये बात आप ध्यान रखिएगा, ये मोस्ट है। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कीजिएगा। बात करते हैं इसमें फर्टिलाइजर मतलब उर्वरक की बात करते हैं तो इसमें नाइट्रोजन साठ परसेंट पाया जाता है, फास्फोरस चालीस परसेंट पाया जाता है और पोटास तीस परसेंट पाया जाता है। जिंक की बात करते हैं तो जिंक इसमें पच्चीस के जी प्रति हेक्टेयर के हिसाब से यूज करते हैं। अभी अपन बात करेंगे जो कि वेराइटियों की। सबसे पहले अपन बात करते हैं निमेटोड रोधी वेराइटी है, तो यह है आर डी तीन सौ सत्तासी। इस आर डी तीन सौ सत्तासी को राजकिरण के नाम से भी जाना जाता है। अब कभी-कभी एग्जाम में क्वेश्चन ऐसे पूछ लेगा कि आर डी तीन सौ सत्तासी को किस नाम से जाना जाता है, तो इसको राजकिरण के नाम से जाना जाता है। और ये निमेटोड रोधी प्रजाति है, मतलब जो सूत्रकृमि रोधी होती है वो प्रजाति है। लवणता सहनशील प्रजाति है बी एल टू, जिसे बिलाड़ा टू के नाम से भी जाना जाता है। सिक्स रो वाली प्रजाति है आज़ाद और ज्योति। सिक्स रो वाली प्रजाति कौन कौन सी है? आज़ाद और ज्योति। अब अपन बात करते हैं अस्कलेस। अब ये अस्कलेस होता है छिलका रहित वेराइटी, ये होती है डोलमा। ये बहुत मोस्ट है, एग्जाम में पिछली बार पूछा गया था कि डोलमा किसकी वेराइटी है, जो की, और ये छिलका रहित वेराइटी है। करण तीन, ये भी अस्कलेस वेराइटी है। हिमानी और कैलाश, ये अस्कलेस वेराइटी है। चारों डोलमा, करण थ्री, हिमानी और कैलाश। माल्टा के लिए उपयुक्त प्रजाति है विलीपर और अंबर। म्यूटेंट वेराइटी है B M four, V M five और वी एम एट, ये माल्टा म्यूटेंट के लिए उपयुक्त वेराइटी है। अब अपन ये थोड़ा सा दिख नहीं रहा होगा आपको, इसकी मतलब जो गेहूँ और जो की सोइल होती है मतलब मृदा होती है वो लोमी एंड क्ले लोमी होती है, मतलब बलुई और बलुई दोमट दोनों की सोइल होती है। क्लाइमेट की बात करें तो शीतोष्ण दोनों की क्लाइमेट होती है। इनकी जलवायु गेहूँ और जो की सेम होती है शीतोष्ण। पोलिनेशन मतलब परागण की बात करें तो दोनों में सेल्फ पोलिनेशन होता है। अब अपन बात करते हैं इनकी सीड रेट की, तो गेहूँ और जौ दोनों में सीड रेट मतलब बीज दर सौ के जी प्रति हेक्टेयर के हिसाब से बुआई करते हैं। अगर अपन लेट बुआई करते हैं तो 125 के जी प्रति हेक्टेयर के हिसाब से बीज उपयोग में लेते हैं। ऑप्टिमम टेम्परेचर गेहूँ और जो जो दोनों के लिए 25 से 30 डिग्री सेंटीग्रेड होने चाहिए। रो इंटू प्लांट की दूरी 22.5 से 10 सेंटीमीटर होनी चाहिए। सोविंग डेप्थ 5 से 6 सेंटीमीटर होनी चाहिए और दाना और भूसा का अनुपात एक से एक पॉइंट पच्चीस होता है। ओरिजिन दोनों का दक्षिणी पश्चिमी एशिया होता है, ये बात भी आप ध्यान रखिएगा।